Welcome to Study Channel. मेरा नाम है Mohammad Qaiser. चयनित बीएड प्राइमरी में जो नियुक्त हो चुके हैं वो अपने पद पर रह सकते हैं या नहीं, इस मामले में आज बहुत ही महत्वपूर्ण सुनवाई हुई सुप्रीम कोर्ट में। मामले की सुनवाई समाप्त हो गई है और क्या हुआ ये बात करते हैं। तो डबल बेंच में मामले को सुना गया था, आज स्पेशल बेंच बनाया गया था सुधांशु धुलिया जी और घोष जी का, जिन्होंने 11 अगस्त 2023 का फैसला सुनाया था। ये हैं डीएलएड के वकील मीनाक्षी अरोड़ा मैडम और अन्य सीनियर वकील, और यहाँ पर आए थे मध्य प्रदेश राज्य सरकार की तरफ से वकील। ठीक है, तो राज्य सरकार ने अपना पक्ष रखा बीएड की तरफ से और डीएलएड की तरफ से यहाँ पर इन वकीलों ने पक्ष रखा। सारे मामले को जज साहब ने सुन लिया। क्या क्या तर्क रखे गए बात करते हैं शॉर्ट में। दो डेट यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट निकल कर आ रही हैं। राजस्थान जोधपुर हाई कोर्ट का फैसला जो 25 नवंबर 2021 को आया था और इसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो 11 अगस्त 2023 को जारी हुआ था। पहले बात करते हैं बीएड के वकीलों द्वारा क्या तर्क रखा गया, क्या अपील की गई कोर्ट के सामने। तो मध्य प्रदेश सरकार यहाँ पर उपस्थित हुई थी, बात यहाँ पर बिहार की भी हुई, आगे बात करेंगे। तो मध्य प्रदेश के जो वकील थे बीएड की तरफ से, सरकार की तरफ से जो उपस्थित हुए थे, यहाँ पर इन्होंने बताया कि जो हमारा एडवर्टाइजमेंट है वो 2022 में जारी हुआ था, जो कि 2023 के सुप्रीम कोर्ट फैसले के पहले था। इस वजह से जो नियुक्त हो गए हैं बीएड के छात्र एमपी वर्ग थ्री में, यानी प्राथमिक शिक्षक भर्ती में, जिनकी संख्या लगभग ग्यारह हज़ार है, उनको पद पर रहने दिया जाए। ये अभ्यर्थी नौकरी कर रहे हैं, किसी की शादी इसी के बेस पर हुई, किसी ने लोन ले लिया, और फैसला सुप्रीम कोर्ट का 2023 11 अगस्त को आया था, उससे पहले ये भर्ती पूरी हुई है और उस समय की जो परिस्थिति थी, जो उस समय का नियम था, उसके हिसाब से इन अभ्यर्थियों को नियुक्ति दे दी गई है। तो ये यहाँ पर मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से पक्ष रखा गया। ये भी कहा गया कि ग्यारह हज़ार ये बीएड के छात्र हैं, इन्हें पद पर रखे दिया जाना चाहिए और ऐसे ही यदि बीएड बाहर हुआ तो फिर बिहार में भी लगभग बीस बाईस हज़ार बीएड छात्र हैं, वो भी अपने पद से हट जाएंगे। तो जो नियुक्त हो गए हैं उनको डिस्टर्ब ना किया जाए। जब सुप्रीम कोर्ट का फाइनल फैसला आ गया है उसके बाद की भर्तियों में बीएड बाहर है, लेकिन जब तक आपने ये फैसला नहीं दिया था, बीएड के वकीलों ने कहा जज साहब से, क्योंकि इन्होंने ही फैसला दिया था ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस का, इन्होंने कहा कि जब तक आपने ये फैसला नहीं दिया था कि बीएड प्राइमरी से बाहर है, उससे पहले जो भर्तियाँ हो गई हैं उनको डिस्टर्ब ना किया जाए। इसके बाद जो डीएलएड की वकील थी उनके द्वारा क्या कहा गया ये आप सुनिए, क्योंकि मैं पूरी सुनवाई सुन रहा था लाइव। ठीक है, दो बजे सुनवाई शुरू होनी थी लेकिन डिले हो गया, लगभग ढाई बजे सुनवाई शुरू हुई, पचास मिनट के लगभग बहस हुई है। तो यहाँ पर मीनाक्षी अरोड़ा मैडम और जो डीएलएड के अन्य वकील थे उनके द्वारा ये कहा गया कि 25 नवंबर 2021 को राजस्थान की जोधपुर हाई कोर्ट ने एनसीटीई का 28 जून 2018 का गजट नोटिफिकेशन क्वैश कर दिया। वो नोटिफिकेशन सेंट्रल नोटिफिकेशन था जो क्वैश हुआ था, और एक बार जब कोई सेंट्रल नोटिफिकेशन क्वैश होता है तो वो सिर्फ एक राज्य के लिए क्वैश नहीं होता है, वो पूरे देश के लिए क्वैश होता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर सामने रखी गई डीएलएड के द्वारा कि सेंट्रल नोटिफिकेशन क्वैश हुआ है और वो सिर्फ स्पेशल राजस्थान के लिए नहीं था, बल्कि वो नोटिफिकेशन पूरे देश के लिए था। और 11 अगस्त 2023 को सुप्रीम कोर्ट ने जब अपना फैसला सुनाया तो राजस्थान की जोधपुर हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट ने सही माना, यानी कि जो क्वैश था उसको सही माना। उस क्वैश पर कभी भी सुप्रीम कोर्ट ने स्टे नहीं लगाया था। जब सुप्रीम कोर्ट ने कभी भी जोधपुर हाई कोर्ट के फैसले पर स्टे नहीं लगाया, यानी कि 25 नवंबर 2021 से ही एनसीटीई का नोटिफिकेशन क्वैश है। के बाद फिर ब्रिज कोर्स पर बात हुई। ब्रिज कोर्स पर सरकार की तरफ से उपस्थित वकील ने कहा कि ब्रिज कोर्स हम कराएंगे। बीच बीच में कभी सुनवाई डिस्टर्ब हो रही थी, मतलब हमें क्लियर नहीं सुनाई दे रहा था नेटवर्क इश्यू की वजह से, तो कुछ चीज़ें क्लियर नहीं हो पा रही थी, लेकिन जितनी चीज़ें क्लियर हुई, जो मैंने साफ साफ चीज़ें सुनी वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो इस कोर्स मामले पर फिर से मीनाक्षी अरोड़ा मैडम जी ने कहा कि ब्रिज कोर्स जैसी कोई भी चीज़ देश में नहीं है। आरटीआई के द्वारा उनको रिप्लाई मिला है कि कोई भी ब्रिज कोर्स कराने वाली संस्था नहीं है देश में। तो ब्रिज कोर्स पर यह फाइनली बात हुई और उसके बाद फिर मध्य प्रदेश की तरफ से बीएड के वकीलों द्वारा कहा गया कि इस मामले में जो ऑर्डर आया था 11 अगस्त 2023 का, इसे प्रॉस्पेक्टिव लागू किया जाए, यानी कि जब ऑर्डर आ गया तो उसके बाद ये लागू हो, रेट्रोस्पेक्टिव लागू नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो पहले बीएड नियुक्त हो चुका है वो नौकरी कर रहा है और ग्यारह हज़ार अभ्यर्थियों की बात है, उनके नौकरी की बात है, उनके परिवार की बात है। किसी की शादी हुई इसी बेस पर, किसी ने लोन लिया, तो इस पर भी डीएलएड के वकीलों द्वारा रिप्लाई किया गया कि यहाँ पर ग्यारह हज़ार नौकरियों की बात नहीं है, क्वालिटी एजुकेशन की बात है। और जज साहब ने अपने ऑर्डर में कहा कि यहाँ पर नौकरी की बात है ही नहीं, जो 11 अगस्त का फैसला आया था 2023 वाला, ये बच्चों के मौलिक अधिकार का मामला है। और 11,000 बीएड नौकरी से जाएंगे तो 11,000 डीएलएड वाले नौकरी में आएंगे, यहाँ पर नौकरी का कोई सवाल ही नहीं है, किसी को तो नौकरी मिलेगी ही जो एलिजिबल है। फिर बीएड के वकीलों द्वारा कहा गया कि 11 अगस्त 2023 का जो फैसला है उसमें कहा गया है कि केवीएस की तरफ से ये रिक्वेस्ट किया गया था कि डीएलएड की संख्या कम है, इस वजह से बीएड की अभ्यर्थियों को प्राइमरी में मौका दिया जाना चाहिए और उस बेस पर एमपी में भी मौका मिलना चाहिए। तो इस पर फिर से डीएलएड के द्वारा अपोज किया गया और कहा गया कि एक लाख छात्र मौजूद हैं और ग्यारह हज़ार बीएड की जगह इनको मौका मिल जाएगा, तो संख्या की तो कोई बात ही नहीं है, पर्याप्त संख्या है, जितनी सीटें हैं उससे काफ़ी अधिक संख्या में प्रेजेंट टाइम में डीएलएड अभ्यर्थी अवेलेबल हैं, तो संख्या की बात नहीं है। वो 2018 में किस कंडीशन में कहा गया था सेंट्रल एजेंसी द्वारा, वो उस समय उनके द्वारा कहा गया था। फिलहाल की स्थिति में ऐसी कोई भी डीएलएड की कमी नहीं है। एडवर्टाइजमेंट डेट को लेकर बहस हुआ तो बताया गया कि 2022 में एडवर्टाइजमेंट आया था और 2023 में फैसला आया सुप्रीम कोर्ट का। डीएलएड के वकीलों द्वारा कहा गया कि राजस्थान जोधपुर हाई कोर्ट का ऑर्डर देखिए वो 2021 में ही आ गया था और उस समय एनसीटीई का नोटिफिकेशन क्वैश हो चुका था। इसके बाद मामला एमपी के हाई कोर्ट में भी गया था। मामले की जब सुनवाई हो रही थी तो एमपी हाई कोर्ट ने मामले को सब्जेक्ट टू आउटकम रख दिया, यानी कि जब मामला एक बार सुप्रीम कोर्ट में चला गया देवेश शर्मा वाला, तो एमपी हाई कोर्ट ने मामले को सब्जेक्ट टू आउटकम रख दिया कि जब फाइनल फैसला सुप्रीम कोर्ट से आएगा तो उसके बाद वही निर्णय लागू होगा। और जब फाइनल फैसला आ गया 11 अगस्त 2023 को, यानी कि अब वो फैसला मध्य प्रदेश में लागू होना चाहिए। सेम यही मैटर हुआ है बिहार में। बिहार में भी छठे चरण में जो प्राइमरी में बीएड अभ्यर्थी नियुक्त हैं लगभग बीस बाईस हज़ार, तो वहाँ पर भी पटना हाई कोर्ट ने सब्जेक्ट टू आउटकम रखा था मामले को। और जब 11 अगस्त 2023 का फैसला आ गया तो पटना हाई कोर्ट ने बीएड को प्राइमरी से बाहर करने का आदेश दे दिया। सब्जेक्ट टू आउटकम वाला मामला भी जज साहब ने सुना, लेकिन फाइनली बीएड के वकील द्वारा ये प्रे किया गया कि जो नियुक्त हो गए हैं उनको डिस्टर्ब ना किया जाए। 11 अगस्त 2023 के बाद जो नियुक्तियां हुई हैं उसमें बीएड एलिजिबल नहीं, उससे पहले उस समय की नियम पर शर्तों पर भर्ती की गई है। ये सारा कुछ था जो कि आज सुप्रीम कोर्ट में सुना गया। जज साहब ने सारे मामलों को सुन लिया, आज की सुनवाई समाप्त हुई। अब जब ऑर्डर आएगा आज का तो देखना होगा कि उस ऑर्डर में क्या चीज़ें सामने निकल कर आती हैं। एक और यहाँ पर मामला था, मैं आपको लास्ट में बता दूं कि डीएलएड के वकील द्वारा यह कहा गया कि 25 नवंबर 2021 को जोधपुर हाई कोर्ट ने एनसीटीई का गजट नोटिफिकेशन रद्द कर दिया। अगर सुप्रीम कोर्ट ने इसको बदल दिया होता, यानी इस फैसले को रिवर्स कर दिया होता, तो जो फैसला सुप्रीम कोर्ट का आता वो 2023 से लागू होता। लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट ने जोधपुर हाई कोर्ट के ऑर्डर को कभी स्टे नहीं किया और उसी को लागू कर दिया 2023 में, तो ये जो फैसला है वो जोधपुर हाई कोर्ट ऑर्डर के डेट से ही मान्य होगा। और एक और ऑर्डर का फ्रेज दिखाया डीएलएड के वकीलों ने, जिसमें कहा गया कि 28 जून 2018 जिस दिन नोटिफिकेशन आया था वो कैश हुआ, उसके बाद ही सभी उठाए गए स्टेप इनवैलिड हैं, ये आपने खुद अपने ऑर्डर में कहा है। तो सारा कुछ सुन लिया गया है। अब देखते हैं कि फाइनल में क्या ऑर्डर आता है। जो भी अपडेट होगी, जानकारी निकलेगी, मैं आपको बता दूंगा। आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ बने रहिए। Thanks for watching.